यहाँ पर हमें एक सिलेंडर के हाइट और रेडियस का सम दिया गया है 37 मीटर। इसका टोटल सरफेस एरिया दिया गया है 1628 मीटर स्क्वायर। तो हमें इस सिलेंडर की वॉल्यूम फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में जो जो चीज़ें दी गई हैं पहले मैं उनको राइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमें एक रिलेशन दिया गया है रेडियस प्लस हाइट का, तो ये कितना है 37 मीटर है, ठीक है। फिर यहाँ पे इस सिलेंडर का जो टोटल सरफेस एरिया है वो दिया गया है 1628 मीटर स्क्वायर। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया का निकालने का फॉर्मूला होता है ना, उसको राइट कर लूंगा मैं यहाँ पे। तो ये होता है two pi r into r plus में एच, ठीक है, वन सिक्स टू एट इसके इक्वल में आएगा। अब यहाँ पे देखिए जो आर प्लस एच है ना वो दिया गया है हमें, ये कितना है 37 मीटर है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लूंगा टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ये रेडियस यहाँ पे, और आर प्लस एच यहाँ पे है 37, ठीक है, equal to one six two eight. तो रेडियस मुझे निकालनी है यहाँ पे, तो यह आ जाएगा one six two eight, seven division में है, उधर जाके इसको मल्टीप्लाई करेगा और बाकी जो चीज़ें हैं इसको डिवाइड करेंगे, तो टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू, कट कर लेता हूँ इसको, तो ये हो जाएगा टू एट जा टू वन जा टू फोर जा, ट्वेंटी टू से कर लेते हैं, देखो थर्टी सेवन हो रहे हैं यहाँ पे डिवाइड में, ठीक है, ट्वेंटी टू से कर लेते हैं इसको, तो ट्वेंटी टू थ्री जा एंड ट्वेंटी सेवन जा वन फिफ्टी फोर, तो थर्टी सेवन से थर्टी सेवन कैंसिल आउट, तो ये आ जाएगा यहाँ पे सेवन मीटर, ठीक है। अब देखिए हमारे पास ना रेडियस तो आ चुकी है यहाँ पे, लेकिन हमें क्या चाहिए, हाइट और चाहिए। हाइट क्यों चाहिए, क्योंकि हमें निकालना है इस सिलेंडर का वॉल्यूम, और सिलेंडर का वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। अब यहाँ पे रेडियस आ गई तो हमें हाइट चाहिए, और हाइट हम कैसे निकाल सकते हैं, हाइट हम निकाल सकते हैं इस रिलेशन का यूज करके। यहाँ पे आर प्लस एच हमें दिया गया है 37 मीटर और रेडियस है यहाँ पे 7 मीटर, तो इसमें हम रेडियस को फिल कर देंगे तो हमारी जो हाइट है वो निकल जाएगी। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ आर प्लस में h it equal to thirty seven, r यहाँ पे सेवन है एंड प्लस में h it equal to thirty seven, तो एच इट इक्वल टू क्या आ जाएगा, थर्टी सेवन में से सेवन माइनस हो जाएगा तो ये आ जाएगा थर्टी मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे हमें निकालना है इसका वॉल्यूम, तो सिलेंडर का वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला होगा पाई आर स्क्वायर एच, तो यहाँ पे twenty two upon seven, radius यहाँ पे हमें दिया गया है सेवन, आर स्क्वायर है तो लिखेंगे दो बार एंड मल्टीप्लाई थर्टी, सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा बाईस तिया छियासठ, छः सौ साठ गुना के सात, तो सात जीरो जीरो सात के बयालीस, सात के बयालीस और चार छियालीस, four six two zero metre cube इस सिलेंडर का वॉल्यूम आ जाएगा।